हेलो फ्रेंड्स, जब से SSC MTS 2022 की वैकेंसी डिक्लेयर हुई है, तब से एक इशू चल रहा है। मैंने बहुत सारे ग्रुप और यूट्यूब पर ये इशू चलते हुए देखा। वो इशू ये है कि बहुत सारे लोगों की एज जो है वो एसएससी जो एज ले रहा है उससे ज़्यादा हो गई है। देखिए, आप लोगों को पता होगा कि SSC MTS में क्या रहता है, दो टाइप की पोस्ट रहती हैं। एक रहती है अठारह से सत्ताईस की एज वाली और एक रहती है अठारह से पच्चीस एज वाली। तो जो लोग ऐसे हैं जिनकी एज अट्ठारह से पच्चीस के बीच में है, वो लोग तो सेफ़ हैं, मतलब उनको तो कुछ सोचना ही नहीं है। लेकिन इशू क्या आ रहा है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी एज 25 से 27 के बीच में है, तो वो लोग सिर्फ 27 वाले जो 18 से 27 वाले हैं उसमें एलिजिबल हो पा रहे हैं, लेकिन 18 से 25 वाले में एलिजिबल नहीं हो पा रहे हैं। मैं देखिए इसमें सिर्फ जनरल कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ, क्योंकि जो अदर कैटेगरी के कैंडिडेट होते हैं उनको तो ज़्यादा सोचना नहीं है, क्योंकि उनको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर किसी की मान लीजिए 18 से 25 में एलिजिबिलिटी नहीं हो रही, उसकी एज 26 साल है, तो 27 वाले में ऑलरेडी वो लग जा रहा है उसकी एज रिलैक्सेशन। वो सिर्फ एज रिलैक्सेशन में येस कर देगा तो उसका काम एज रिलैक्सेशन में हो जाएगा और वो 18 से 25 वाले में भी एलिजिबल हो जाएगा। और एससी या फिर ओबीसी, एसटी, इन सब में काफ़ी दो तीन साल का रिजर्वेशन रहता है, तो उन लोगों को ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। दिक्कत क्या हो रही है क्योंकि कोरोना आया, बहुत सारे लोगों का एक अटेम्प्ट वेस्ट हो गया, क्योंकि उस समय पर बहुत सारे लोग पेपर देने नहीं जा पाए, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि उस साल एक साल की तैयारी उनकी वेस्ट हो गई, नहीं तैयारी कर पाए, या फिर कोई भी इशू हो सकता है। लेकिन आप जो भी आयोग पेपर करा रहा है उसकी एक जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वो प्रॉपर तरीके से सबको अपॉर्चुनिटी दे। सिलेक्शन होना ना होना वो एक बाद की बात है, बट अपॉर्चुनिटी ना मिलना ये एक गलत बात है। तो बहुत सारे लोग ऐसा कमेंट कर रहे हैं रेज our voice. तो देखिए, रेज our voice में क्या है कि जो कैंडिडेट हैं उनको अपनी वॉइस को खुद से ही रेज करना पड़ेगा, क्योंकि किसी एक पर्सन के वॉइस रेज करने से तो कुछ होगा नहीं। उसके लिए क्यूमुलेटिव एफर्ट चाहिए और बहुत सारे लोगों का एक ग्रुप हो और ग्रुप में एक साथ ये सारे एफर्ट्स किए जाएं तो ये सक्सेसफुल होते हैं। क्योंकि मैंने बहुत सारे बार देखा है ऐसा कि एसएससी में जो भी एज दी जाती है और जब ट्विटर कैंपेन होता है या फिर बहुत सारे लोग ग्रीवेंसेस डालते हैं, मेल करते हैं एसएससी को, तो वो चेंज होती है। जैसे बहुत सारे लोगों का दो दो पेपर एक दिन कोइंसाइड कर जाता है, तो फिर वो लोग मेल कर देते हैं, तो एसएससी वाला उसको रिप्लाई करता है और रिप्लाई करने के बाद में उसका प्रॉपर सोल्यूशन भी दिया जाता है। तो अगर आप लोग भी इस एज रिलैक्सेशन वाले इशू को रिजॉल्व करना चाहते हैं, जैसे बहुत सारे लोग क्या चाहते हैं कि एक जनवरी 2023 की जगह पर एक जनवरी 2022 रखी जाए, क्योंकि एसएससी ने एक बार बोला था कि एक साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, क्योंकि ये पार्लियामेंट में बात गई थी और वहाँ से ये डिसाइड हुआ था कि एक साल का एज रिलैक्सेशन मिलना चाहिए। तो बहुत सारे लोग जिनकी एज मान लीजिए किसी की 15 अगस्त उन्नीस सौ या फिर इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे, वो पीछे हो जा रहे हैं एक साल और उनका सिलेक्शन अठारह से पच्चीस वाले में बिल्कुल उनकी चांसेस ख़त्म हो जा रहे हैं। तो अगर एक जनवरी 2022 से हो जाएगा, मान लीजिए, नहीं तो या एक जनवरी एक जुलाई 2022 से हो जाएगा तो उन लोगों के लिए फिर ऑप्शन आ जाएगा। लेकिन जिनकी एज मान लीजिए एक मार्च दो हज़ार बाईस दो हज़ार उन्नीस सौ सत्तानवे है तो उन लोगों के लिए तभी हो पाएगा जब उनकी लिए जो एज रखी जाए वो उसके भी पीछे हो। तो ऐसा है कि अठारह से पच्चीस वाले जो लोग हैं, उनमें ही सबसे ज़्यादा दिक्कत है, क्योंकि अठारह से सत्ताईस वालों में बहुत सारे लड़के ऐसे हैं जिनका हो रहा है। और 18 से 27 के बाद वाले जो लड़के हैं, एक साल तक मतलब अट्ठाईस साल तक 27 से एक साल बाद 28 तक तो अगर एज रिलैक्सेशन एक साल का मिल जाता है तो वो 18 से 27 वाले में तो कम से कम एलिजिबल हो जाएँगे। तो आप लोग अगर चाहो तो फिर बहुत सारे ग्रुप हैं और बहुत सारे टॉप मेंटोर्स हैं तो आप लोग उनके यूट्यूब कमेंट या फिर उनके ग्रुप्स में या फिर उनको पर्सनली कॉल मेल करके उनको बोलो कि इस इशू को ज़्यादा बढ़ाएँ और एसएससी तक ये बात पहुंचेगी तो एसएससी को करने में कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि और मैंने देखा भी है कि एसएससी वाले ज़्यादातर ये सब चीज़ें मान के कर देते हैं। क्योंकि जनरल में क्या है कि मतलब एसएससी या फिर कोई एजेंसी होती है, उसका एक मोटो रहता है कि जितने ज़्यादा लोगों के पास अपॉर्चुनिटी मिल पाए, उनका सिलेक्शन हो ना हो, लेकिन उनको अपॉर्चुनिटी ज़रूर मिलनी चाहिए। तो एसएससी वाले मानते भी हैं और मान भी सकते हैं। तो आप लोग ये कर सकते हो कि एक तो ग्रीवेंसेस डाल सकते हो एसएससी में और एक एसएससी को मेल कर सकते हो, एसएससी को कॉल कर सकते हो और ज़्यादातर लोग जब ज़्यादा लोग करेंगे तो एसएससी को भी ये पता चलेगा कि हाँ ये कोई इशू ज़रूर है। और जब उनको ये पता चलेगा तो वो इस पर कुछ मीटिंग करेंगे और कुछ ना कुछ डिसाइड करेंगे, ज़रूर इस पर कुछ ना कुछ काम होगा। और नहीं होगा तो फिर वो ये कर सकते हैं कि उसमें एक ऑप्शन डाल दें कि एक साल का एज रिलैक्सेशन दे दिया गया है और एज को वही रखें, लेकिन वो कर देंगे, मुझे ऐसा उम्मीद है और बहुत बार ये हुआ है। तो अगर ये हो चुका है तो आप लोग क्यों ना इसको ट्राई करो, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं, मैंने कमेंट में देखा और ग्रुप्स में देखा कि उन लोगों की एज निकल गई है और वो अभी जैसे मैंने किसी का देखा कि वो टेंथ ही पास है और उसको केवल अपॉर्चुनिटी एमटीएस में ही मिल पाती है एसएससी में और वो भी चली गई। या फिर कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी एज निकल गई है, उनको भी कोई नौकरी नहीं मिली है और इतना इजी नहीं होता है हर व्यक्ति के लिए कि वो सीजीएल से ही इंस्पेक्टर बन जाए, तो उन लोगों के लिए एमटीएस या सीएचएसएल भी ज़रूरत रहती है, तो उन लोगों के लिए दिक्कत हो गई। तो आप सब लोग मिलकर अगर एक साथ प्रयास करोगे तो ज़रूर सफल हो जाओगे। और और अगर कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट करके बताओ, हम उस पर भी बात करने की कोशिश करेंगे और जो मैं कर सकता हूँ वो करने की कोशिश करूँगा। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब ना किया हो कर लो और वीडियो को भी लाइक कर दो। और मैं तो चाहता हूँ कि इस इशू पर बात ज़रूर होनी चाहिए और आप लोगों के फेवर में भी ये होना चाहिए, क्योंकि एज रिलैक्सेशन से क्या है कि आप बिल्कुल ही आउट हो जाओगे और जो लोग एज नहीं क्वालिफाई कर पा रहे हैं तो उनकी पढ़ाई लिखाई और मॉक टेस्ट देना जो भी चीज़ें कर रहे हैं वो सारा वेस्ट हो जाएगा। तो इसलिए इस पर बात होनी चाहिए और जल्द से जल्द बात होनी चाहिए। धन्यवाद।